नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम 24 JUNE 2023 का करंट अफेयर पढ़ने के लिए उपस्थित हुए हैं दोस्तों। तो आज हमारी क्लास एकदम महत्वपूर्ण होने वाली है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी क्वेश्चन दोस्तों महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो क्लास की ओर बढ़ते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं आज हम 24 JUNE 2023 का करंट अफेयर पढ़ने के लिए, यदि दोस्तों आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो विजन let's crack UPSC के नाम से। साथ ही दोस्तों फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हो नवीनतम अपडेट्स के लिए। और रेगुलर दोस्तों करंट अफेयर की क्लास लेने के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल दोस्तों उसको सब्सक्राइब कर सकते हो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर सकते हो और साथ ही दोस्तों वहाँ पे बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा, तो इससे आने वाले हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। तो आज 24 JUNE 2023 का करंट अफेयर पढ़ने के लिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले दोस्तों मोटिवेशन लाइन के साथ इसको स्टार्ट करते हैं। क्या फर्क पड़ता है लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं? तुम्हें यह निश्चित करना होगा कि लोग तुम्हारा भाग्य निर्धारित करें या तुम अपना भाग्य निर्धारित करो दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों कोई फर्क नहीं पड़ता है लोगों को, लोग क्या कुछ भी कहें तुम्हारे बारे में, लेकिन तुम्हें अपने बारे में एक डेडिकेशन बनाना है कि हाँ मैं निश्चित ही ये कर सकता हूँ। तो दोस्तों आपको निश्चित ही उस सफलता की ओर अग्रसर होना है, अपने क्रम में लगे रहना निश्चित है जो आपने निर्धारित किया है। अन्य किसी की बातों में ना आकर दोस्तों अपना लक्ष्य बदले और ना ही दोस्तों अन्य किसी की बातों में आकर अपना भाग्य उसके अकॉर्डिंग लिखना निर्धारित करें, जबकि आप अपना भाग्य अपना स्वयं निर्धारित कर सकते हैं, क्योंकि लोग केवल कहने के होते हैं, ना कि दोस्तों लोग आपकी बातों पर ध्यान देंगे, वो केवल आपको बोल के चले जाएंगे। निश्चित ही आपको केवल लक्ष्य आपका निश्चित है तो लक्ष्य प्राप्ति के लिए आपको ही आगे बढ़ना होगा, ना कि अन्य किसी को। उसमें दोस्तों अन्य कोई केवल सहयोगी हो सकता है या फिर आपको मार्ग से भटका सकता है, लेकिन लक्ष्य प्राप्ति के लिए आपको निश्चित आप स्वयं को ही आगे बढ़ना होता है। तो मोटिवेशन देखते हैं कि क्या फर्क पड़ता है लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं। तुम्हें यह निश्चित करना ही होगा कि लोग तुम्हारा भाग्य अपनी सोच से लिखें या तुम अपना भाग्य खुद लिखोगे। तो इसी मोटिवेशन लाइन के साथ दोस्तों पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। हाल ही में भारत के एकीकृत सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स, हाल ही में भारत के एकीकृत जो सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स है दोस्तों, ध्रुव जो है एकीकृत सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स ध्रुव, जिसकी लॉन्चिंग कहां से की गई है दोस्तों? लॉन्चिंग की बात हो रही है यहाँ पे, कहां से की गई है? तो ऑप्शन देखते हैं राजस्थान, लद्दाख, केरल और उड़ीसा। तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे सी, अर्थात यहाँ पे केरल इसका राइट आंसर होने वाला है। और केरल के भी दोस्तों यहाँ पे कोची में इसका क्या है, यहाँ पे इसकी लॉन्चिंग की गई, कहाँ से? कोची से इसकी क्या की गई, लॉन्चिंग की गई। और भारत के जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह जी के द्वारा इनकी इसकी क्या की गई, लॉन्चिंग की गई। तो बात करते हैं कि भारत के एकीकृत सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स जो ध्रुव है उसकी लॉन्चिंग केरल के जो कोची से की गई, जिसकी लॉन्चिंग करने वाले भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी थे दोस्तों। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ से एक क्वेश्चन तो एकदम महत्वपूर्ण हो जाता है, यहाँ पे स्टार लगाइए दोस्तों। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम।
हाल ही में देश के किस राज्य में योग सत्र पर 1.53 लाख मतलब 1.53 लाख लोगों द्वारा भाग लेने के कारण Guinness book of world record बनाया गया है। दोस्तों गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में यहाँ पे शामिल किया गया है कि 1.53 लाख जो लोग हैं योग सत्र में क्या हुए हैं, शामिल हुए हैं दोस्तों। तो बात करते हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और केरल। दोस्तों यहाँ पे जो इसका राइट आंसर क्या है, यहाँ पे मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर होने वाला है कि मध्य प्रदेश में योग सत्र का आयोजन किया गया जिसमें दोस्तों 1.53 लाख लोगों द्वारा यहाँ पे भाग लिया गया। तो इसको क्या किया गया, Guinness book of world record में दर्ज करने के लिए यहाँ पे शामिल किया गया। तो बात करते हैं योगा महोत्सव का आयोजन जबलपुर के जो मध्य प्रदेश का जो जबलपुर जिला है उसमें यहाँ पे इसका आयोजन होता है। मुख्य अतिथि के रूप में यहाँ पे कौन शामिल होते हैं, जगदीप धनखड़ जी यहाँ पे शामिल होते हैं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे प्रधानमंत्री जी की दोस्तों यहाँ पे क्या थी, जो इंटरनेशनल योग दिवस के ऊपर अमेरिका की यात्रा थी, इसलिए यहाँ पे उपस्थित मुख्य अतिथि के रूप में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी शामिल हुए। और 21 तारीख को यहाँ पे योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2023 की थीम क्या थी दोस्तों, मतलब वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग दोस्तों 2023 की थीम थी। और नवा संस्करण बोल सकते हैं यहाँ पे, नवा संस्करण है 2023 में, क्योंकि पहला संस्करण कब आता है दोस्तों यहाँ पे 2015 में पहला क्या आता है, पहला संस्करण इसका कब आता है, 2015 में इसका पहला संस्करण आता है। मतलब प्रत्येक वर्ष 21 जून को यहाँ पे योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। और वर्ष 2023 में दोस्तों इसका नवा संस्करण था दोस्तों। पहली बार 2015 में मनाया गया, नवी बार 2023 में मनाया गया। 2023 में दोस्तों इसकी थीम क्या थी, वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम, ये दोस्तों इसकी थीम रहने वाली है दोस्तों। तो यहाँ पे देखते हैं कि योग सत्र 1.53 लाख लोगों द्वारा गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड में, तो इसका आयोजन कहाँ पे किया गया, तो बात करते हैं कि मध्य प्रदेश के जो जबलपुर जिले है उसमें इसका आयोजन किया गया। तो ये दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण है, मतलब एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पे आप स्टार लगा सकते हैं, स्टार मार्क कर सकते हैं दोस्तों कि ये एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं यहाँ पे हाल ही में किन किन देशों के मध्य, किन किन देशों के यहाँ पे मध्य चश्मा वी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने हेतु क्या हुआ दोस्तों, समझौता हुआ है। दोस्तों एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए किन किन देशों के मध्य समझौता हुआ है, जिसका नाम क्या है परमाणु संयंत्र का, चश्मा वी। तो दोस्तों देखते हैं इसका भारत और नेपाल के मध्य, चीन और भारत के मध्य, भारत और पाकिस्तान के मध्य और चीन और पाकिस्तान के मध्य। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या है यहाँ पे डी, अर्थात चीन और पाकिस्तान इसका क्या है राइट आंसर है दोस्तों। यहाँ पे चीन और पाकिस्तान के द्वारा यहाँ पे चश्मा वी दोस्तों यहाँ पे क्या है, चश्मा वी जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है स्थापित किया जा रहा है। तो ये पड़ोसी देशों से इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि चीन दोस्तों यहाँ पे भारत की तरफ अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। तो मतलब पाकिस्तान में जो या बोल सकते हैं म्यांमार में या बोल सकते हैं श्रीलंका में ये अपना प्रभाव स्थापित करने की कोशिश कर रहा है। कौन? चीन। तो यहाँ पे उसी उद्देश्य से यहाँ पे चीन ने दोस्तों यहाँ पे पाकिस्तान में चश्मा वी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए पाकिस्तान से क्या किया है? समझौता किया है। किसने? चीन ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे हाल ही में इलाहाबाद और दिल्ली उच्च न्यायालय के आदेश अनुरूप नागरिकों को नाम बदलने का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत वर्णित किया गया है? मतलब दोस्तों यहाँ पे कौन सा हाल ही की बात है, ये इलाहाबाद हाई कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट की बात हो रही है। यहाँ पे इन्होंने एक आदेश दिया जिसमें दोस्तों यहाँ पे नागरिक जो थे, जो भारत के नागरिक हैं, उनको यहाँ पे नाम बदलने जो है, नाम बदलने का क्या दिया गया यहाँ पे अधिकार दिया गया है। और उस अधिकार को यहाँ पे उनके द्वारा यहाँ पे व्याख्या की गई कि वो अधिकार किस अनुच्छेद के तहत यहाँ पे वर्णित किया जाएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 25, अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 29। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या है दोस्तों? अनुच्छेद 29 दोस्तों यहाँ पे क्या है, इसका राइट आंसर होने वाला है कि इलाहाबाद दिल्ली उच्च न्यायालय द्वारा यहाँ पे नागरिकों को नाम बदलने का जो अधिकार प्रदान किया गया है वो अनुच्छेद 21 के तहत उसकी व्याख्या की गई है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 के तहत अपना नाम बदल सकता है। जो भारतीय नागरिक है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत क्या कर सकता है? अपना नाम बदल सकता है। किसका स्टेटमेंट था दोस्तों ये पे? इलाहाबाद और दिल्ली उच्च न्यायालय। तो ये क्वेश्चन दोस्तों हाल ही के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि अक्सर कई बार जीवन का अधिकार आता है तो दोस्तों वो भी किसके अकॉर्डिंग आता है? अनुच्छेद 21 के तहत। बात करते हैं कि प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार दोस्तों वो भी अनुच्छेद 21 के तहत ही आता है। साथ ही बात कर लेते हैं कि प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार दोस्तों वो भी अनुच्छेद 21 के तहत आता है। तो इस प्रकार ये अधिकार से संबंधित क्वेश्चन आपके अनुच्छेद में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर अनुच्छेद 21 होगा कि अनुच्छेद 21 के तहत अपना नाम बदल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हाल ही में प्रोफेसर कोठापल्ली जयशंकर पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया है? यहाँ पे प्रोफेसर कोठापल्ली दोस्तों, कोठापल्ली जयशंकर पुरस्कार की बात हो रही है, यहाँ पे किसे प्रदान किया गया है? तो बात करते हैं समिता सेठी, बीना मौर्य, केशव कौशिक और आचार्य एन गोपी। तो यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर इसका डी होगा, आचार्य एन गोपी इसके राइट आंसर होने वाले हैं। और यहाँ पे बात करते हैं ये पुरस्कार दोस्तों पहली बार प्रदान किया गया है। कौन सा? प्रोफेसर कोठापल्ली जयशंकर पुरस्कार, पहली बार ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। और इनका संबंध दोस्तों यहाँ पे किससे रहता है? ये क्या है? कवि या कवि और आलोचक है। क्या है? कवि और क्या है? ये एक आलोचक है दोस्तों। क्या है? आलोचक। यहाँ पे देख सकते हैं क्या है, ये एक आलोचक भी है और क्या है, कवि भी है, जिन्हें कोठापल्ली जयशंकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हाल ही में मेसोलिथिक समयकाल की एक पेंटिंग खोज की खोज की गई है वो किस राज्य में की गई है दोस्तों? यहाँ पे मेसालिथिक जो दोस्तों यहाँ पे समयकाल है, समयकाल कौन सा है, मेसोलिथिक जो समयकाल है उसकी एक पेंटिंग की खोज की गई है, वो दोस्तों किस राज्य में की गई? तो बात करते हैं मध्य प्रदेश, झारखंड, तो आंध्र प्रदेश और राजस्थान। तो यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों क्या है, आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर है कि आंध्र प्रदेश का जो गुंटूर जिला है, यहाँ पे आंध्र प्रदेश का जो क्या है दोस्तों यहाँ पे गुंटूर जिला है, उसके अंदर ये इसकी क्या की गई, खोज की गई। मैं जो जिसका समयकाल कौन सा है, मेसोलिथिक जो समयकाल है उसकी है दोस्तों। तो ये दोस्तों हिस्ट्री से संबंधित एक क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से रिलेटेड करके पूछा जा सकता है कि हाल ही में मेसोलिथिक समयकाल की एक पेंटिंग की खोज की है, किस राज्य में की गई, तो आंध्र प्रदेश राज्य में की गई है और उसका जो गुंटूर जिला है दोस्तों वहां पे इसका जो साक्ष्य मिले हैं। तो इसकी खोज किसने की गई दोस्तों? यहाँ पे ASI के द्वारा इसकी खोज की गई, आर्कियोलॉजिक सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इसकी क्या की जाती है, यहाँ पे खोज की जाती है। और इसका समयकाल देख लेते हैं यहाँ पे, वैसे तो समयकाल बोल सकते हैं मेसोलिथिक, वैसे इसको 10,000 BC से 80,000 BC के अकॉर्डिंग इसका क्या रहता है यहाँ पे समय काल रहता है। जो मेसोलिथिक जो काल है वो 10,000 BC से 80,000 BC तक इसका क्या रहता है, समय काल रहता है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण है, एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हाल ही में देश के किस राज्य में कैलेगनार कलम स्मारक कहाँ स्थापित किया जा रहा है, मतलब किस राज्य में दोस्तों कैलेगनार जो कलम स्मारक है वो स्थापित किया जा रहा है, कौन से राज्य में? तो केरल, मध्य प्रदेश, चेन्नई और चंडीगढ़। तो राइट आंसर इसका क्या है दोस्तों, चेन्नई इसका राइट आंसर होने वाला है। चेन्नई दोस्तों, चेन्नई में कैलेगनार कलम स्मारक यहाँ पे स्थापित किया जा रहा है, तो इसका राइट आंसर चेन्नई होने वाला है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण है दोस्तों। हाल ही में किस राज्य द्वारा थारू जनजाति संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है, मतलब कौन से ऐसा राज्य है जिसके द्वारा यहाँ पे थारू जनजाति संग्रहालय का क्या किया गया, उद्घाटन किया गया? तो बात करते हैं कि ऑप्शन की तेलंगाना, बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों यहाँ पे सी अर्थात उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर होने वाला है कि उत्तर प्रदेश के द्वारा यहाँ पे थारू जनजाति और थारू संग्रहालय का क्या किया गया है दोस्तों यहाँ पे उद्घाटन किया गया है। और उत्तर प्रदेश के जो बलरामपुर जिला है दोस्तों यहाँ पे उसमें इसका क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है। उत्तर प्रदेश के जो सीएम है वर्तमान में योगी आदित्यनाथ जी हैं, जिनके द्वारा इसका क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है, जिसमें थारू जनजाति संग्रहालय साथ ही उसकी दोस्तों यहाँ पे थारू जनजाति से संबंधित जो प्रदर्शनी है उसका यहाँ पे आयोजन किया गया और साथ ही उसका उद्घाटन किसके द्वारा यहाँ पे योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया। तो इनकी भाषा दोस्तों बात कर लेते हैं कि भाषा भी कौन सी है इनकी, थारू भाषा ही है। थारू जनजाति जो है उसकी भाषा कौन सी है, थारू ही इनकी भाषा है। यहाँ पे थारू जनजाति जो संग्रहालय है उत्तर प्रदेश के जो बलरामपुर जिला है उसमें इसका उद्घाटन किया गया। योगी आदित्यनाथ जी वहाँ के सीएम है, उनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। साथ ही यहाँ पे जनजाति से संबंधित जो भी विशेषताएं हैं और उनकी प्रदर्शनी है दोस्तों, उसका भी इसमें क्या किया गया है, आयोजन किया गया है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यहाँ पे छपने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो हाल ही में देश के किस राज्य द्वारा, हाल ही में देश के किस राज्य द्वारा निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए LADCS launch किया गया है? दोस्तों ये एक पोर्टल लॉन्च किया गया है। दोस्तों यहाँ पे यह कह सकते हैं कि पोर्टल है जिसमें LADCS, जिसका उद्देश्य यहाँ पे निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करना, इसका क्या है, किस राज्य के द्वारा ये प्रारंभ किया गया ये पहल? तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों यहाँ पे उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर है। यहाँ पे ये जो पोर्टल बोल सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये प्रदान करने का उद्देश्य क्या था कि निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करना, निःशुल्क यहाँ पे जो वहाँ के नागरिक हैं उनको यहाँ पे निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करना, उसे किसी प्रकार की जैसे कानून से संबंधित जो भी सहायता लेनी है दोस्तों, या फिर अन्य प्रकार की जो कानूनी सहायताएं हैं उनको यहाँ पे प्रदान करने के उद्देश्य से ये पहल प्रारंभ की गई उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में भारत का कौन सा स्थान रहा? यहाँ पे दोस्तों ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जो जारी की गई है हाल ही में, तो उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे 2023 की जो रिपोर्ट है 2023 की, जिसमें भारत की स्थिति कहाँ पे रहती है, भारत कौन से स्थान पर रहता है, तो ऑप्शन देखते हैं 121वां, 129वां, 127वां और 151वां। तो राइट आंसर यहाँ पे दोस्तों क्या है, 127वां इसका राइट आंसर है कि भारत 2023 में ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट में 2023 की रिपोर्ट जो दोस्तों है उसमें 127वां स्थान यहाँ पे प्राप्त करता है। ये रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो यहाँ पे WEF इसके द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। World economic forum के द्वारा यहाँ पे ये रिपोर्ट जारी की जाती है दोस्तों। यहाँ पे इसका मुख्यालय बात कर लेते हैं तो स्विट्जरलैंड दोस्तों, उसके कोलोन में इसका क्या है मुख्यालय, या बोल सकते हैं कि लगभग आपके एग्जाम में पूछा जाता है WEF का मुख्यालय तो डायरेक्ट स्विट्जरलैंड ही आएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे स्विट्जरलैंड के जो कोलोन है उसमें इसका मुख्यालय है। और हाल ही की 2023 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे देख लेते हैं कि 146 जो देश है, 146 देशों में भारत की स्थिति की बात कर लेते हैं तो यहाँ भारत 127वें स्थान पर आता है 2023 में दोस्तों। यहाँ पे 2023 में बात कर लेते हैं, लेकिन 2022 की बात कर लेते हैं तो 2022 में दोस्तों यहाँ पे भारत की स्थिति 135वें स्थान पर भारत यहाँ पे रहता है। जबकि पहले स्थान पर बात करते हैं, पहले स्थान पर दोस्तों लगातार 14वीं बार यहाँ पे आइसलैंड पहले स्थान पर क्या रहता है यहाँ पे ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में यहाँ पे इस बार भी आइसलैंड प्रथम स्थान पर रहा है दोस्तों। और लगातार बात करते हैं कि 14 बार लगातार यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे ये आइसलैंड पहले स्थान पर रहा है। तो दोस्तों ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण है।
ये हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर रिपोर्ट जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है कि भारत की स्थिति क्या रही, तो 127वां स्थान भारत का रहा है। और ये report WEF world economic forum के द्वारा जारी की जाती है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है दोस्तों। और वर्तमान रिपोर्ट को देखें कि 2023 में 146 देशों में से भारत की स्थिति 127वें स्थान पर रही, जबकि 2022 की बात करते हैं तो 135वीं रैंकिंग भारत की रही है। दोस्तों ये 10 क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण थे, आशा करता हूँ आपको अच्छे लगे होंगे। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी क्वेश्चन है यहाँ पे महत्वपूर्ण है और रेगुलर मैं आपके लिए करंट अफेयर की क्लास यहाँ पे लेके आता हूँ दोस्तों, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चैनल पे नए हैं तो दोस्तों लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो जरूर बनता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे बेल आइकन को दबा लेना, जिससे आने वाले हर एक वीडियो नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। दोस्तों यहाँ पे आपको यदि क्लास की पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। आपको टेलीग्राम का चैनल का लिंक यहाँ पे टेलीग्राम चैनल को जाके सर्च कर सकते हो, या आप दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके चैनल का लिंक ज्वाइन करके यहाँ पे टेलीग्राम से इस क्लास की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी दोस्तों नवीनतम अपडेट्स के लिए हमें फॉलो कर सकते हो। और रेगुलर हमारे यहाँ पर से संबंधित साथ ही अन्य क्लासेस दोस्तों यहाँ पे उपलब्ध होती रहती है, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम महत्वपूर्ण है। तो नई करंट अफेयर की क्लास में नई वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।